संज्ञान एक आवश्यक विषय वाणीपीडिया से भागवत बताती है कि परम सत्य हर चीज से परिचित है। अभिज्ञान वह संज्ञक हो गया है क्योंकि वह स्वराट है, पूर्णतया स्वतंत्र है, उसे सीखने की कोई जरूरत नहीं है। उनका ज्ञान बिना किसी से ज्ञान लिए इतना उत्तम है। वही असली भगवान है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स कॉग्निजेंट श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित ग्यारह उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण पूर्ण संज्ञान से तात्पर्य यह है कि व्यक्ति को अपनी संवैधानिक स्थिति के साथ साथ भगवान की स्थिति के बारे में भी जानना चाहिए। श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर के अनुसार इस श्लोक में भगवान विष्णु स्वयं या परमात्मा का वर्णन कर रहे हैं। परमात्मा को हमेशा देहधारी आत्मा के साथ साथ भौतिक संसार से भी अलग माना जाता है, इसलिए उन्हें परा के रूप में वर्णित किया गया है। वह पारा या भगवान का सर्वोच्च व्यक्तित्व ईका है, जिसका अर्थ है एक। भगवान एक है, जबकि भौतिक संसार में सन्निहित बद्धात्माएं कई प्रकार के रूपों में मौजूद हैं। श्रीमद् भागवत चार दशमलव दो शून्य सात। चूंकि संपूर्ण संपूर्ण या परम सत्य हर चीज का स्रोत है, कुछ भी उससे स्वतंत्र नहीं है। एक अर्थ में जो कुछ भी अस्तित्व में है वह परम सत्य का शरीर है। शरीर की किसी अंग की कोई भी क्रिया या प्रतिक्रिया देहधारी आत्मा के लिए एक संज्ञेय तथ्य बन जाती है। इसी प्रकार चूंकि सृष्टि पूर्ण सत्य का शरीर है, तो सृष्टि में सब कुछ प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से पूर्ण रूप से जाना जाता है। भगवान चैतन्य की शिक्षा अध्याय तेईस। जीवित प्राणी की भौतिक गतिविधि अनादि है, लेकिन इसे आध्यात्मिक गुणवत्ता में स्थानांतरित करके ठीक किया जा सकता है। इस प्रकार ये अपनी भौतिक गुणात्मक प्रतिक्रियाओं को रोक सकता है। भगवान और जीव दोनों ही ज्ञानी हैं और दोनों में एक जीवित शक्ति के रूप में सचेत होने की पहचान की भावना है। लेकिन भौतिक प्रकृति की स्थिति के तहत जीवित प्राणी, जिसे महत तत्व कहा जाता है, खुद को भगवान से अलग होने की गलत पहचान करता है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक पाँच सत्ताईस। भगवान ब्रह्मा पहले जीवित प्राणी हैं जिन्होंने सीधे भगवान से वैदिक ज्ञान सीखा। तेन ब्रह्मा हृदय या आदि कवे एस बी एक दशमलव एक एक। इसलिए भगवान ब्रह्मा से अधिक विद्वान वेदांती कौन हो सकता है? वह स्वीकार करते हैं कि वेदों में अपने संपूर्ण ज्ञान के बावजूद वह भगवान की महिमा को जानने में असमर्थ थे। चूंकि भगवान ब्रह्मा से बढ़कर कोई नहीं हो सकता, एक तथाकथित वेदांती परम सत्य का पूर्ण ज्ञानी कैसे हो सकता है? श्रीमद् भागवत दो दशमलव छह पैंतीस। जीव प्रधान ब्रह्म है, जबकि सर्वोच्च भगवान प्रधान निरपेक्ष हैं। जैसे ही हम इस स्पष्ट तथ्य को भूल जाते हैं, हम तुरंत भ्रम में पड़ जाते हैं और इस प्रकार हम तीन गुना दुखों में पड़ जाते हैं, जैसे कोई घने अंधेरे में डाल दिया जाता है। ज्ञानी जीव की स्पष्ट चेतना ईश्वर चेतना है, जिसमें व्यक्ति सभी परिस्थितियों में उसके सामने झुकता है।
श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक एक छः कृष्ण के विचार में पूरी तरह से लीन होने का अर्थ है भौतिक गंदगी या लालसा से मुक्ति। जैसे एक बहुत अमीर आदमी को छोटी मोटी चीजों के लिए कोई लालसा नहीं होती, वैसे ही भगवान कृष्ण का एक भक्त, जिसे भगवान के राज्य में जाने की गारंटी है, जहां जीवन शाश्वत है, पूरी तरह से संज्ञानात्मक और आनंदमय है, स्वाभाविक रूप से उसे छोटी छोटी चीजों के लिए कोई लालसा नहीं होती है। चीजें। श्रीमद् भागवत एक दशमलव छह सत्ताईस भगवान का एक शुद्ध भक्त विशेष समय, वस्तु और परिस्थितियों के तथ्यों से अवगत होने के कारण हमेशा विभिन्न तरीकों से भगवान के भक्तों की संख्या बढ़ाने की इच्छा रखता है। दिव्य सेवा के ऐसे विस्तार भौतिकवादियों को भौतिक प्रतीत हो सकते हैं, लेकिन वास्तव में वे भक्त के प्रति भगवान की अहेतु की दया के विस्तार हैं। श्रीमद् भागवत तीन दशमलव नौ चौंतीस कृष्ण चेतना का प्रसार करने के लिए व्यक्ति को केवल आत्मा के विज्ञान का ज्ञान होना चाहिए। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, संन्यासी, गृहस्थ या कुछ भी है। यदि कोई इस विज्ञान को सरलता से समझ ले तो वह आध्यात्मिक गुरुवार बन सकता है। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला आठ दशमलव एक दो आठ किसी को ये नहीं सोचना चाहिए कि वे यह स्वामी, परोपकारी, मित्र या भोक्ता है। उसे सदैव इस बात का ज्ञान होना चाहिए कि वास्तविक भोक्ता भगवान कृष्ण है। ये भक्ति योग का मूल सिद्धांत है। श्रीमद् भागवत तीन दशमलव दो सात पाँच केवल भगवान के भक्त ही उन्हें काफी हद तक जान सकते हैं और कोई भी उन्हें बिल्कुल नहीं जान सकता है, इसलिए भक्त सभी आध्यात्मिक ज्ञान से पूरी तरह परिचित हैं। पूर्ण सत्य में भगवान का व्यक्तित्व अंतिम शब्द है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव तीन उनतालीस भौतिक संसार में हमें अनंत काल, आनंद और ज्ञान की परिपूर्णता का कोई अनुभव नहीं है, लेकिन आध्यात्मिक दुनिया में गुणात्मक गुणों की पूर्ण अनुपस्थिति के कारण सब कुछ शाश्वत, आनंदमय और संज्ञानात्मक है। हर चीज बोल सकती है, हर चीज चल सकती है, हर चीज सुन सकती है और हर चीज अनंत काल तक पूर्णतः धन्य अस्तित्व में देख सकती है। चैतन्य चरितामृत आदि लीला पाँच दशमलव दो दो।